मोदी जी की नई सरकार का पहला बजट न केवल नीरस और उबाऊ है, परंतु जन विरोधी, युवा विरोधी, गरीब और किसान विरोधी साबित हुआ है। क्या न्यू इंडिया का मतलब है कि गरीब, किसान और नौजवान थोथे शब्द बन जाएँ? किसान की पीड़ा के बारे में एक शब्द वित्त मंत्री जी ने नहीं कहा। किसान की आय दुगनी कैसे होगी? किसान को उसकी फसल की कीमत कैसे मिलेगी? किसान और जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था का ढांचा बिगड़ा है वो सुधरेगा कैसे? रोजगार पैदा कैसे होंगे? नए मौके युवाओं को कैसे मिलेंगे? इनकी एक शब्द की चर्चा, किसी दलित, किसी आदिवासी के भलाई की चर्चा इस बजट में नहीं हुई। उल्टा दो रुपया पैंसठ पैसे आम जनमानस पर डीजल और पेट्रोल की कीमतें बढ़ाकर टैक्स जड़ दिया गया। पाँच साल में मोदी जी ने डीजल पर चार प्रतिशत एक्साइज बढ़ा और पेट्रोल पर 211 प्रतिशत एक्साइज बढ़ा, तेरह लाख करोड़ कमाया और जनता की जेब काटी। और पहले ही बजट में दो रुपया पैंसठ पैसे की चपत आम जनमानस को डीजल और पेट्रोल की कीमतों में लगा, आपने फिर फिर जेब काट ली। बड़े बड़े 400 करोड़ टर्नओवर के कॉरपोरेट्स के लिए तो 30 प्रतिशत से 25 प्रतिशत टैक्स कर दिया गया, पर आम हिंदुस्तानी के लिए एक फूटी कोड़ी भी टैक्स की रियायत नहीं दी गई, उल्टा उसकी जेब पर बोझ डाल दिया गया। ये बजट पूरी तरह से इस देश की आम जनमानस की भावनाओं का विरोधी है, नीरस है, उबाऊ है, और वो न्यू इंडिया है जो मोदी जी के चंद मुट्ठी भर मित्रों का, की भलाई का काम करता है, परंतु इस देश के ऊपर अनाप शनाप और अनावश्यक बोझ डालता है।
कांग्रेस एनपीए का इस बार एनपीए पर रिकवरी हुई है, सरकार की तरफ से दावा किया जा रहा है।
शायद वित्त मंत्री जी जानबूझकर या गलती से यह बताना भूल गई कि मोदी सरकार ने पांच साल में बैंक घोटाला करने वालों या बैंक का पैसा ना देने वालों का पांच लाख तिरपन हजार करोड़ माफ कर दिया। एक लाख करोड़ एनपीए कम की तो बात कर दी, पर पांच लाख तिरपन हजार करोड़ की जो ऋण माफी की है बैंक का कर्जा ना चुकाने वालों की, उसका क्या? और यह भी नहीं बता पाए कि जिस प्रकार से सत्तर हजार करोड़ मात्र बैंकों को दिया है, बैंकों को रिकैपिटलाइजेशन के लिए कम से कम चार लाख से पांच लाख करोड़ की आवश्यकता है, क्योंकि आपने पांच लाख तिरपन हजार करोड़ की बैंकों के ऋण की माफी कर दी। लगता है पूरी अर्थव्यवस्था वो नोज डाई पर है। ना फ्रेश इन्वेस्टमेंट्स की बात की गई, नए निवेश की, ना रोजगार के सृजन की बात की गई, ना निर्यात की बात की गई, ना छोटे और लघु उद्योगों में नई स्फूर्ति लाने की बात की गई। पूरा बजट केवल एक नीरस और उबाऊ भाषण बनकर रह गया।
सर फार्म डिस्ट्रेस को लेकर कांग्रेस पार्टी जो था वो बहुत ज़्यादा एड्रेस करना लेकिन सरकार की तरफ से फार्म को लेकर बहुत ज़्यादा या एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए बहुत ज़्यादा कुछ कहा नहीं गया है।
खेत किसान और गरीब मोदी जी की सरकार के लिए, भाजपा के लिए थोथे शब्द हैं, जिनका चुनाव में खूब इस्तेमाल करो, लच्छेदार भाषणों में किसान गरीब की बात करो और खेत खलिहान की, और उसके बाद उनको एक ऐसे अंधेरे कोने में फेंक दो और उन्हें पाँच साल के बाद फिर दोबारा निकाल कर लेकर आओ। आज 2.9 प्रतिशत से कम कृषि की दर है। 2022 में किसान की आय दुगनी कैसे होगी? आज वित्त मंत्री जी ने कह दिया कि आप बगैर खाद और बगैर कीटनाशक दवाइयों के अपनी आय दुगनी कीजिए, कैसे हो पाएगा? आज बीस हजार करोड़ रुपया अकेला गन्ना किसान का बकाया है, वो कैसे मिलेगा? किसान को दलहन हो या तिलहन हो, उसके किसान को उसकी फसल की कीमत मिलती नहीं, न्यूनतम समर्थन मूल्य भी, तो फिर वो दलहन और तिलहन का किसान कब तक जी पाएगा? और आपने एक प्रतिशत से और पाँच प्रतिशत तक न्यूनतम समर्थन मूल्य की बढ़ोतरी कर आप कहते हैं कि किसान की आय दुगनी हो जाएगी, इस प्रकार से तो 20 साल और लगेंगे। इन सब शब्दों को गौण ना मानकर अगर यथार्थ की भाषा मोदी जी और वित्त मंत्री निर्मला जी समझ सकती तो इस देश के किसान खेत खलिहान के लिए अच्छा होता।